नमस्कार, क्रिकेट वाली बात के इस मैच प्रीव्यू में आपका स्वागत है। मैं हूँ तुषार उप्रेती और आज है डबल हेडर मुकाबले। वो दो मुंहे सांप जैसे होते हैं ना, ऐसे दो दो मुकाबले। तो आज है दो मुकाबले। पहला मुकाबला है साढ़े तीन बजे मुंबई इंडियंस और राजस्थान रॉयल्स के बीच में। ये बहुत ही धांसू मुकाबला होने वाला है, इसलिए क्योंकि मुंबई इंडियंस ने अपना जो मोमेंटम है उसे पूरी तरह से खो दिया है और वो उसे वापस पाना चाहेगी। दूसरी ओर राजस्थान है जिसने पिछले मुकाबले में अच्छा प्रदर्शन किया और वो अपने जीत के मोमेंटम को बरकरार रखना चाहेगी। तो इस मुकाबले की पहले बात करते हैं। इस मुकाबले में जिन खिलाड़ियों पर आपको नजर बना के रखनी चाहिए वो होंगे कप्तान संजू सैमसन। बहुत समय से ये कहा जा रहा था कि कप्तान संजू सैमसन जो हैं वो बहुत ही अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहे, लेकिन पिछले मुकाबले में उन्होंने बहुत ही धैर्य से बल्लेबाजी की और अपनी टीम को मैच जितवाने में एक अहम भूमिका निभाई। हालाँकि इस सीजन में वो एक शतक भी लगा चुके हैं। दूसरे जो खिलाड़ी हैं जो अपनी टीम के लिए लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, लेकिन उनकी जो गिनती है वो अभी तक विजेताओं में नहीं हो पा रही है, वो है कप्तान रोहित शर्मा। इतना जबरदस्त खिलाड़ी है जो अकेला पड़ गया है, जिसको मिडिल ऑर्डर सपोर्ट नहीं कर पा रहा है, तो इन पर जरूर नजर बनाए रखें। जहाँ तक गेंदबाजी का सवाल है तो जसप्रीत बुमराह आज मुझे लग सक, मुझे ऐसा लग रहा है कि जसप्रीत बुमराह जो है वो आज अच्छा प्रदर्शन करेंगे और उनकी गेंदबाजी इस मैच में विजेता निर्धारित कर सकती है। एक और बात जो मैं यहां जोड़ना चाहूंगा वो ये कि मुंबई इंडियंस के साथ एक समस्या ये भी है कि उनका मिडिल ऑर्डर बिल्कुल भी फायर नहीं कर रहा है। खास तौर से पंड्या ब्रदर्स और केरॉन पोलार्ड उस किस्म की बल्लेबाजी नहीं कर रहे हैं जैसी उनको करते हुए हम देखते आए हैं। तो हो सकता है कि टीम में बदलाव हो, तो टीम बनाएं एकदम अंत में। टॉस बहुत अहम रहेगा। हालाँकि दिल्ली की पिच है और दिल्ली के इस मैदान में जो बल्लेबाजी अच्छी करता है, क्योंकि मैदान बहुत बड़े नहीं है, मैदान बहुत छोटे हैं, अच्छे बड़े हिट्स देखने को हमको आज मिल सकते हैं। एक और खिलाड़ी है जिसकी ओर मैं इशारा करूंगा, वो है सूर्य कुमार यादव। फॉर्म बहुत लाजवाब है, बल्लेबाजी भी आजकल जल्दी आ जा रही है, तो देखना है कि सूर्य कुमार यादव क्या कर पाते हैं इस मुकाबले में मुंबई इंडियंस के लिए। खासतौर से मुंबई की ओपनिंग भी जो है वो पूरी तरह से फेल हो रही है, विफल हो रही है। क्या क्रिस लिन वापस आ सकते हैं या क्विंटन डिकॉक के साथ ही ये जाएंगे? मुझे ऐसा लगता है कि अगर क्रिस लिन को दोबारा से चांस दिया जाए तो उनकी बल्लेबाजी में थोड़ी गहराई आएगी, क्योंकि पहले मैच में उन्होंने हाफ सेंचुरी लगा दी थी और अपना दावा जो है वो ठोक दिया था। तो क्रिस लिन हो सकते हैं शायद, क्योंकि बहुत ही साधारण बल्लेबाजी की है क्विंटन डिकॉक ने इस सीजन में अभी तक। जयंत यादव को शायद बाहर बैठना पड़ सकता है, इसलिए टीम बनाने में जल्दबाजी बिल्कुल ना करें, बल्कि अंत में बनाएं। राजस्थान रॉयल्स के खिलाड़ियों पर बात करें तो जरूर चेतन सकारिया पे नजर रहेगी फिर से कि क्या वो नया करते हैं, कैसे अपनी टीम के पक्ष में मैच को मोड़ सकते हैं। इसके अलावा जो गेंदबाज है वो मेरे को ऐसा लगता है राहुल तेवतिया एक अच्छा रोल अदा कर सकते हैं। वो एक मैच विनर खिलाड़ी हैं, अभी तक उन्होंने टीम के लिए कुछ हक में ऐसा किया नहीं है। तो ये है, इन खिलाड़ियों पे आप नजर बनाए रखें। अब बात दूसरे अहम मुकाबले की जो है दिल्ली कैपिटल्स और जो दूसरी टीम है हमारी KKR, उसके बीच में। तो ये मुकाबला है अहमदाबाद में, गुजरात में। और पिछली बार जो मार्कस स्टोइनिस को ऋषभ पंत ने अंत का एक ओवर दे दिया था जिसमें बनाए थे सामने वाली टीम ने तेईस रन, वैसी गलती इस बार हो सके तो ऋषभ पंत बिल्कुल मत कीजिएगा। यहां भी ऋषभ पंत संघर्ष कर रहे हैं बल्लेबाजों के साथ, खुद बहुत अच्छी बल्लेबाजी हो रही है उनकी, लेकिन देखना है कि कौन उनका साथ दे पाता है इस मुकाबले में। तो ये दिल्ली कैपिटल्स से रिलेटेड जो चीजें हैं वो ये है। और इसके अलावा मुझे ऐसा लगता है कि KKR पिछले मैच में उनके कप्तान इयन मॉर्गन उनको मैच जिता ले गए हैं, लेकिन अभी भी वो टीम में मुझे बहुत भरोसा नहीं हो पा रहा है उस टीम के साथ। तो KKR के साथ ये देखना पड़ेगा कि क्या वो उसी किस्म का खेल दिखाते हैं। हालांकि पैट कमिंस और रसल द मसल ने अच्छा प्रदर्शन किया है। तो ये कुछ खिलाड़ी हैं और शिवम मावी पे जरूर नजर रखिएगा, इनकी गेंद में वो धार है, स्विंग है जो आपको ज्यादा से ज्यादा विकेट दिला सकते हैं, पॉइंट्स दिला सकते हैं। इसके अलावा प्रसिद्ध कृष्णा पे नजर रखिएगा। तो ये कुछ खिलाड़ी हैं KKR के जो आपको ज्यादा से ज्यादा पॉइंट्स दिला सकते हैं आज के इन अहम मुकाबलों में। तो फिलहाल क्रिकेट वाली बात में इतना ही। जहां भी रहें सुरक्षित रहें, घर पर रहें, ना तो किसी को कोरोना दें, ना ही किसी से कोरोना लें। धन्यवाद।